Please stand.
Hello friends, मैं शशांक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल we study पे। तो आज एक नए टॉपिक के साथ हम शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करें। तो आज का टॉपिक है हमारा TRIAC. क्या होता है TRIAC? TRIAC दो शब्दों से मिलकर बना है, ट्राई और एसी। इसका मतलब होता है ट्रायोड फॉर अल्टरनेटिंग करंट। अब होता है कि TRIAC का कार्य क्या है? तो TRIAC एक ऐसा डिवाइस है जो अल्टरनेटिंग करंट को नियंत्रण में रखता है या कंट्रोल करता है। यह बाई डायरेक्शनल होता है और यह एक थायरिस्टर फैमिली का सदस्य है, ये याद रखना है। कल हमने थायरिस्टर फैमिली को देखा, जिसमें टोटल नौ सदस्य होते हैं, TRIAC भी उनमें से एक है। इसके बारे में थोड़ी जो और जानकारी में जाननी है वो है कि जब दो एस सी आर को विपरीत समांतर क्रम में संयोजित किया जाता है, दो एस सी आर को, ये देखिए सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, यहाँ पे दो सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को विपरीत, एक दूसरे के विपरीत समांतर क्रम में संयोजित किया गया है। तो उसके दो मुख्य टर्मिनल जो होते हैं, दो एम टी टू ये एनोड की तरह कार्य करते हैं तथा एम टी वन ये कैथोड की तरह कार्य करता है, तथा एक गेट टर्मिनल होता है जो एस सी आर को कंट्रोल करता है। अब है TRIAC को समझने के लिए इसके दो कंडीशन को हमें समझना पड़ता है। पहला कंडीशन है कि जब ये गेट खुला हो, सॉरी जब ये स्विच खुला हो, दूसरा जब ये स्विच बंद हो। तो दो कंडीशन हमारे पास कौन कौन से हैं, when the switch is open, when the switch is close. तो पहले कंडीशन को देखते हैं कि जब स्विच एस ओपन है, ये हमारा अभी ओपन कंडीशन में है, ओके, कि जब स्विच एस ओपन हो तब TRIAC से करंट प्रवाहित नहीं हो सकती, ये तो जेन्युइन बात है। तो अर्थात TRIAC क्या होता है, अर्थात TRIAC ऑफ होता है, ये ऑफ रहता है। इस स्थिति में अप्लाइड वोल्टेज एसी वोल्टेज के मान के ब्रेकडाउन ब्रेकओवर वोल्टेज के मान से कम रहने के कारण धारा प्रवाह नहीं कर सकता। ब्रेकडाउन वोल्टेज क्या होता है? ब्रेकडाउन वोल्टेज हुआ सर्किट में से रिवर्स वोल्टेज, सर्किट में रिवर्स वोल्टेज जो वापस वापस डायोड के गेट के एम टी टू के तरफ आ रही है, ओके, ये एम टी टू के तरफ आ रही है, इसे हम रिवर्स वोल्टेज कहते हैं। तो इस स्थिति में क्या होता है कि अप्लाइड एसी का मान ब्रेक ओवर वोल्टेज के मान से कम रहने के कारण धारा प्रवाह नहीं हो पाती, ओके। और जब ब्रेक ओवर वोल्टेज का मान अप्लाइड एसी वोल्टेज से कम हो तभी TRIAC का वर्किंग संभव है। जब ब्रेक ओवर वोल्टेज का मान अप्लाइड एसी के वैल्यू से कम हो तभी ये TRIAC जो होता है आपका ऑन कंडीशन में रहता है, ओके। अब दूसरी कंडीशन है जब स्विच क्लोज हो।
तो जब स्विच एस क्लोज हो तब गेट धारा गेट सर्किट से प्रवाहित होती है। ये जब आपका सर्किट ये क्लोज रहेगा तब जो आपका ये गेट धारा है ये गेट सर्किट से प्रवाहित होता रहेगा। ओके, गेट करंट में चेंजेबल रेसिस्टेंस जो आपका आर है, ये ये सिंबल मैंने आपको कई बार बताया है, ये रिहोस्टेट का सिंबल है। ओके, ये चेंजेबल रेसिस्टेंस रिहोस्टेट जो भी बोलिए इसे, के द्वारा परिवर्तन किया जा सकता है। ठीक है, इस तो इस रेसिस्टेंस का मान बढ़ाया घटाया जा सकता है, तो धारा पे हम कंट्रोल कर सकते हैं कि कितनी धारा हमें चाहिए। तो इस चेंजेबल रेसिस्टेंस के मान में परिवर्तन कर TRIAC के ब्रेकओवर वोल्टेज पर नियंत्रण किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारा advantage and disadvantage of TRIAC. तो एडवांटेज क्या क्या है हमारा TRIAC का, कि ये हाई करंट रेटिंग और एंड पोटेंशियल वाले TRIAC सफलता से उपलब्ध होते हैं। आपकी जो उच्च धारा और पोटेंशियल, उच्च धारा और पोटेंशियल वाली जो TRIAC होती है ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है। अब दूसरा हानि में है पहला कि TRIAC को ऑन करने के बाद गेट टर्मिनल आपका ये, ये जो होता है ये धारा पर से अपना नियंत्रण खो देता है। दूसरा है हमारा कि बाई डायरेक्शनल डिवाइस होने के कारण इसका प्रयोग अल्टरनेटिंग करंट के कंट्रोलिंग हेतु सफलतापूर्वक किया जा सकता है। बाई डायरेक्शनल होता है तो इसका अब एसी का सिंबल तो दोनों डायरेक्शन में चलता है, ये तो हमें पता है, तो ये बाई डायरेक्शनल है, तो इसके लिए हम इसका उपयोग एसी को कंट्रोल करने के लिए कर सकते हैं। अब TRIAC के द्वारा डायरेक्ट करंट द्वारा प्रचलित नहीं किया सकता। TRIAC को जो है ये आप जानते हैं कि डायरेक्ट डीसी पे काम नहीं करेगा क्योंकि ये बाई डायरेक्शनल है। अब आइए, इसमें केवल एक ही गेट टर्मिनल होता है। अब TRIAC का जो हानि है तीसरा ये है, TRIAC की ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी का मान बहुत कम होता है। ओके, अगला है एप्लीकेशन ऑफ TRIAC. TRIAC की आवश्यकता कहाँ कहाँ पड़ती है या कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल हम करते हैं। तो पहला होता है अल्टरनेटिंग करंट पावर के नियंत्रण में, एससीआर के ट्रिगरिंग में और एसी स्विच में। ओके, नेक्स्ट है टॉपिक हमारा जीटीओ। जीटीओ का मतलब होता है गेट टर्न ऑफ स्विच। तो जीटीओ क्या है हमारा, ये जो gate turn switch off switch है ये एक प्रकार, एक विशेष प्रकार का एससीआर होता है जिसे दो विपरीत ट्रांजिस्टर के, देखिए दो विपरीत ट्रांजिस्टर के जोड़ने से बनाया जाता है। अब ट्रांजिस्टर के, ये ट्रांजिस्टर आपका एनपीएन हो या पीएनपी हो उससे कोई मतलब नहीं है, उसके बेस और कलेक्टर टर्मिनल को जोड़कर ये जीटीओ बनाया जाता है। यहाँ फिगर में देख सकते हैं कि एनपीएन और पीएन, ये एनपीएन टाइप का है, ठीक है, ये देखिए ये एनपीएन टाइप का है, इसमें उसके बेस और कलेक्टर टर्मिनल को जोड़ करके जीटीओ बनाया गया है। तो इसमें याद रखने योग्य बात क्या क्या है कि जीटीओ के गेट पर निगेटिव पल्स देकर इसे ऑफ किया जाता है। जीटीओ के गेट पर, ये आपका गेट जो है इस पर निगेटिव पल्स, पल्स का मतलब तरंग हुआ, ठीक है ना, आप जो भी मानिए, तो उसे दे करके इसे ऑफ किया जाता है। जीटीओ को ऑन करने के लिए जीटीओ में, जीटीओ में धारा का संचरण फॉरवर्ड बाइस में देने के साथ साथ जीटीओ से गेट पर पॉजिटिव पल्स देना अनिवार्य होता है। जैसे ऑफ करने के लिए निगेटिव पल्स देते हैं तो संचालन के लिए या ऑन करने के लिए जी जीटीओ के गेट, गेट पर पॉजिटिव सिग्नल का पल्स देना आवश्यक होता है। अब है इसका, इसका एप्लीकेशन ऑफ जीटीओ। तो पहला क्या है, ट्रिगर सर्किट में, दूसरा एडजस्टेबल फ्रीक्वेंसी इन्वर्टर में। ओके, नेक्स्ट टॉपिक हमारा आईजीबीटी है, इसे हम कल देखेंगे। और आज के लिए इतना ही। फिर से एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you, good night.